हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका Interview Classes में। बात करेंगे आपके क्लास 10th के न्यू सिलेबस के बारे में। ये आपके एकेडमिक सेशन यानी शैक्षणिक वर्ष आपके जो 2023 और 24 है उसके लिए नया सिलेबस है, जहां पे एनसीईआरटी की किताबें चलती हैं। आप जानते हैं एनसीईआरटी की किताबें अपने राजस्थान में चलती है, अपने सीबीएसई की जो सेंट्रल बोर्ड के स्कूल हैं उनके चलती हैं। तो उनके लिए जितना भी सिलेबस लगभग 30% मान के चलिए आप 30% सिलेबस में कटौती हो गई है। तो हम उसके बारे में बात करेंगे। आपके मैथ्स है उसमें कितनी प्रश्नावलियाँ हटी है और कौन सी प्रश्नावली में कौन कौन सी एक्सरसाइज हट गई है। जैसे प्रश्नावली 1.1, 2, 3, 4 ऐसे है तो उसमें 1.1 हट गई, 1.4 हट गई, किस प्रकार से हटी उनके बारे में बात करेंगे। साइंस में कितना पढ़ना है, सामाजिक में आपको कितना पढ़ना है, हिंदी, इंग्लिश सभी में हम बात करेंगे। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि आपको यहाँ आपके क्लास के रिगार्डिंग हर ऑथेंटिक न्यूज़ मिलेगी जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। और जब भी आपके एग्ज़ाम होंगे उसके अनुसार आपको खूब सारे पेपर मिलेंगे प्रैक्टिस के लिए, ठीक है ना। तो नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे अपने हिंदी सब्जेक्ट के बारे में, जिसमें कृति का भाग दो, भाग एक जो था वो आप नाइन्थ में पढ़ चुके हो, ठीक है ना। जिनके ये कृति का बुक है उनको क्या क्या पढ़ना है देखिए, जिसमें आपको पढ़ना है सबसे पहले माता का आंचल, साना साना हाथ जोड़ी मैं क्यों लिखता हूँ, ये पढ़ना है। उसके बाद में आपकी बुक आती है क्षितिज भाग दो। इसके अंदर जो है आपकी विषय सूची किस प्रकार से देखिए, काव्य खंड के अंदर आपको सूरदास, तुलसीदास, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, नागार्जुन, ये जो इनकी कृतियां हैं जिसमें मंगलेश डाबरा डबराल, ये पढ़ने हैं, ठीक है। दूसरा जो आता है आपके गद्य खंड, उसके अंदर ये इतने चैप्टर आपको पढ़ने हैं 12 तक। अब ये ज़्यादा थे लेकिन इस साल है ना वो एनसीईआरटी की किताबों में कम कर दिए गए हैं। अब ये ध्यान से सुनिएगा कि नई जो 2023 और 24 लिखी हुई जो किताबें आएंगी उनमें तो एकदम वही सिलेबस आएगा जो पढ़ना है, लेकिन कुछ, कुछ स्कूलों में पुरानी किताबें दे दी जाएगी। तो जहाँ पुरानी किताबें दी जाएगी ना तो उसमें आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जैसे ये चैप्टर बताए जा रहे हैं वही पढ़ने हैं। प्रश्नावली कौन सी कटी है, कौन सी एक्सरसाइज कट गई है, कौन सा पॉइंट कट गया, वो भी पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे, वही आपको हटा देना, बाकी आपको पढ़ना है, ठीक है। तो ये आपको पढ़ना है नई किताब के अंदर। फिर आपके आता है इंग्लिश। इंग्लिश के आपके दो किताबें, एक फर्स्ट फ्लाइट है, दूसरी है फुट फुट फीट, ठीक है ना। तो इसके अंदर देखिए किस प्रकार से है, जो आपकी फर्स्ट फ्लाइट है ना, इसके अंदर पहला chapter a letter to God पढ़ना है, नेल्सन मंडेला वाला है, टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग ये है आपके।
और from the diary of Anna Frank ये पढ़ना है। ध्यान रखिए अपने जो 10th class है उसके लिए इंग्लिश के कुछ चैप्टर यहाँ कंप्लीट किए हुए हैं, तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर, नहीं तो आप कमेंट करिएगा तो आपको वो वीडियो भी अवेलेबल हो जाएगा और आपको इंग्लिश, मैथ्स, साइंस इनमें एकदम कंप्लीट सिलेबस करवाया जाएगा और आपके जितने भी सब्जेक्ट उन सभी के पेपर्स आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे उनके कंप्लीट सोल्यूशन के साथ। फिर देखिए पांचों पार्ट, छठा, ध्यान रखिए जो पार्ट हटा दिया गया उसका नंबर भी हट चुका है, ठीक है ना। तो आपको जो नम्मा पार्ट है द प्रपोजल, ये आपके लास्ट चैप्टर है इसमें, ठीक है ना, ध्यान रखना। पहले आपके 11 या 12 चैप्टर थे, अभी नाइन्थ चैप्टर जो द प्रपोजल है ये लास्ट पढ़ना है आपको यहाँ तक, ठीक है ना। ये आपकी फर्स्ट फ्लाइट हो गई। इसके बाद में आपकी सेकंड बुक आती है फुटप्रिंट्स विदाउट फीट, ठीक है। इसके अंदर आपको कितना पढ़ना और कितना छोड़ना, देखिए इसके अंदर भी चैप्टर काफ़ी थे जो कम कर दिए गए हैं। ग्रामर में क्या पोर्शन कम हुआ क्या नहीं हुआ ये हमको तभी पता चलेगा जब अपने ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर नया सिलेबस एकदम गवर्नमेंट ये बता देगी कि ग्रामर में भी इतना पढ़िए, इस पार्ट के इतने नंबर है वो बता देगी, तब हमको सब पता लग जाएगा। और जैसे ही अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे आएगा आपको तब बता दिया जाएगा, ठीक है ना। और ये आपके बुक्स हैं, अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो एन सी ई आर टी की ऑफिशियल वेबसाइट वहाँ पे आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं। अगर उसमें भी दिक्कत आती है तो आप कमेंट करिएगा, उस पर भी एक वीडियो बना देंगे, नहीं तो एक वीडियो एन सी ई आर टी से बुक कैसे डाउनलोड करें अपने चैनल पे डाला हुआ है, ठीक है। अब देखिए इसके अंदर अपने को ये जो चैप्टर लिखे हुए हैं, ठीक है, ये सारे पढ़ने, नेकलेस, भोली, ठीक है ना, the book that saved the earth, इस टाइप से हैं, ये 9 चैप्टर आपको पढ़ने हैं। इसके बाद में नेक्स्ट अपना सब्जेक्ट आता है साइंस, विज्ञान। इसके अंदर कितना पढ़ना है तो देखिए रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण पढ़ना, अम्ल, क्षारक एवं लवण। अब ध्यान दीजिएगा ये मेन चैप्टर जो आपको पढ़ने हैं इसमें कुछ पॉइंट हटे भी हैं। ये पॉइंट आपको जब एकदम डिटेल में सब्जेक्ट की सूची बताएंगे तब आपको बता दिया जाएगा इसमें कौन-कौन से पॉइंट भी हटा दिए गए हैं, ठीक है। तो इनको तो अच्छे से तैयार कर ही लेना है, इनमें जो पॉइंट हटे वो भी आपको बता देंगे। लेकिन मैथ्स में तो आपको अभी सारे बता देंगे कि कौन-कौन सी एक्सरसाइज आपको नहीं पढ़नी है, ठीक है। और ये चैप्टर कुछ खास इनमें हटा नहीं है, लेकिन कुछ मेन चैप्टर हट ही चुके हैं। मतलब पहले आपके है ना 16 चैप्टर थे और अभी आपको सिर्फ 13 चैप्टर पढ़ने हैं। कहने का मतलब आपके 3 चैप्टर कंप्लीटली यहाँ हटाए जा चुके हैं। अब इन चैप्टर्स में क्या-क्या गायब हुआ है वो भी आपको कमेंट में करिएगा तो आपको जल्दी मिल जाएगा। इसके ऊपर सेपरेट कि कौन से चैप्टर में कौन-कौन सा टॉपिक आपको नहीं पढ़ना है। बाकी ये एकदम नोट कर लीजिएगा कि इन चैप्टर की तैयारी शुरू कर दीजिए और इनके लिए बेहतरीन आपको यहाँ पे वीडियोस मिलेंगे एकदम शानदार ढंग से, ठीक है ना। तो ये चैप्टर अच्छे से नोट कर लीजिएगा। अब नेक्स्ट आता है अपना सब्जेक्ट जो कि है मैथ्स, गणित, ठीक है ना। ये अपने वो सिलेबस है जो इस सेशन चल रहा है, ठीक है ना, जो हमको इस साल पढ़ना है। देखिए तो गणित में क्या है, पहली प्रश्नावली ध्यान रखिए, आपके पहली प्रश्नावली है ना ये 1.4 तक थी, जिसमें आपके 1 पॉइंट अभी नई किताब में तो 1.1 और 1.2 यही मिलेगा, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि जो अपनी पुरानी किताब है उसके अंदर जो वन पॉइंट 1, 1.2, 1.3 और 1.4, ये समझिएगा। अब इसमें ये चीज़ हट चुकी, ये चीज़ हट चुकी, ठीक है ना। मतलब 1.1 नहीं पढ़ना आपको, 1.4 नहीं पढ़ना, तो 1.2 जो पुरानी किताब में है और 1.3 है, अब इसको 1.1 कर दिया, इसको 1.2 कर दिया, बस ये पहले प्रश्नावली की बात। अब दूसरी पे आते हैं, बहुपद। बहुपद में आपने क्या है, 2.3, ये नाम से जो एक्सरसाइज है ना वो हट चुकी है। इसका मतलब हमको 2.1 पढ़नी है और 2.2 पढ़नी है, बस। अब आते हैं हम तीसरी प्रश्नावली पे, दो चर वाले रेखिक समीकरण युग्म। इसमें क्या करना, तो इसमें कुछ खास नहीं करना अपने को। ये एक तीन पॉइंट एक से लगाकर तीन पॉइंट छः तक प्रश्नावली थी, जिसमें अपने को क्या करना, अपने को 3.1 हटा दी गई, 3.6 भी हटा दी और 3.5 भी हटा दी। अब देखिएगा 3.1 गई, 3.5 गई, 3.6 गई, बचा कौन, 3.2, 3.3, 3.4, ये बची है पुरानी किताब में। अब इसको नाम दे दिया 1, इसको दे दिया 2, इसको दे दिया 3, बस ये है अपनी तीसरी प्रश्नावली। अब चौथी पे बात करते हैं। चौथी जो द्विघात समीकरण है उसके अंदर क्या किया कि उसके अंदर आपने हटा दिया गया क्या, चार पॉइंट जो तीन थी उसको हटा दिया, ठीक है। अब 4.3 की जगह कौन आ गया, 4.4 जो पुरानी किताबों में है ना उसको अब 4.3 कर दिया। इसका मतलब अपने को 4.1 पढ़नी है, 4.2 भी पढ़नी है और 4.3 जो कि 4.4 थी उसको 3 कर दिया, ये पढ़नी है, ये 4 3 पढ़नी है कहने का मतलब, ठीक है। 4.3 हटा दी, जो पूर्ण वर्ग विधि वाली थी वो हटा दी। चलिए ठीक है, आते हैं पांचवी प्रश्नावली पे, जो कि है अपनी क्या, समांतर श्रेणी। ये अपने को पूरी पढ़नी है, इसमें एक भी क्वेश्चन चेंज नहीं किया है, ठीक है, अच्छी बात है। इसके बाद आते हैं हम छठी पे, त्रिभुज, बहुत ही शानदार है। इसमें 6.1 पढ़नी है हमको, ठीक है ना, क्या पढ़नी है कि 6.1, 6.2 भी पढ़नी है अपने को, 6.3 भी पढ़नी है, ठीक है। इसके बाद में 6.4 और 6.5 जो थी वो अपने लिए हटा दी गई हैं, ठीक है ना, ये तीन अपने को पढ़नी है। आते हैं प्रश्नावली सातवीं पे, निर्देशांक ज्यामिति। इसके अंदर क्या किया, इसके अंदर देखिए 7.1 थी, 7.2 भी थी और 7.3 भी थी, तो ये तीन हटा दी, 7.1 और 2 हमको पढ़नी है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही शानदार है। इसके बाद आते हैं शानदार और खौफनाक प्रश्नावली कहते हैं जिसको, उस पे त्रिकोणमिति, ठीक है ना, इसका परिचय काफ़ी आसान है, बस हल्के से समझने की जरूरत रहती है इसमें। इसमें 8.1 है आपके, 8.2 है, आठ पॉइंट तीन, ठीक है, आठ पॉइंट चार ये था। अब इसमें हुआ क्या, एक ये चीज़ हटा दी गई, क्या आठ पॉइंट तीन हटा दी, इसका मतलब आठ पॉइंट चार है, इसका नाम आठ पॉइंट तीन हो गया, बस ये ध्यान रखिएगा। अब आते हैं नमी प्रश्नावली पे। नमी पे कुछ भी नहीं हटा है, ध्यान रखिए। आठ पॉइंट तीन में जो क्वेश्चन बन रहे थे ना, ठीक है, उस टाइप के क्वेश्चन अगर नमी प्रश्नावली में मिलते हैं, जो कि एक प्रश्न है, वो हटेगा बस, मतलब नाइन्थ प्रश्नावली अपने को पूरी पढ़नी है, ये ध्यान रखिएगा, तो पढ़ लेंगे। अगला देखिए, नमी के बाद दसवीं, दसवीं में कुछ भी नहीं हटा है, जैसी है वैसी पूरी पढ़नी है। अब आते हैं ग्यारहवीं पे। ग्यारहवीं पे अपनी जो थी पुरानी किताब की बात कर रहा हूँ, ये तो नया सिलेबस है जिसमें आपको ग्यारहवीं ये तो पढ़नी है, ठीक है ना, ये तो कंप्लीट दे रखी है ये सारी। अब ग्यारहवीं में क्या हुआ कि ग्यारहवीं जो आपकी रचनाएं थी इधर है ही नहीं, उस पूरी को हटा दिया। जो अपनी पुरानी किताब है उसके अंदर ग्यारहवीं प्रश्नावली पूरी हटा दी गई है और ग्यारहवीं की जगह अपने ये प्रश्नावली आ गई जो पुरानी किताब में क्या बारहवीं थी, ठीक है। तो अब बारहवीं प्रश्नावली जो आपके पास किताब होगी उसमें क्या करना होगा आपको, उसके अंदर आपको बारह पॉइंट क्या रहेगा, बारह पॉइंट जो अपने थी बारह पॉइंट एक और बारह पॉइंट दो और बारह पॉइंट तीन ऐसे थी, तो सब कुछ हट चुका है। बारह पॉइंट जिसको एक कहेंगे हम वो बची है और उसका नाम अब क्या हो गया, ग्यारह पॉइंट एक। क्या हो गया भाई, ग्यारह पॉइंट एक, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। अब बारह पॉइंट जो पुरानी किताबों में एक थी वो हो चुकी है ग्यारह पॉइंट एक और वो एक ही पढ़नी है, उसके बाद में कुछ नहीं पढ़ना है। आते हैं तेरहवीं प्रश्नावली पे। अब बारहवीं पे देखिए, पहले बारहवीं में क्या है, ग्यारहवीं हो गई, ठीक है ना। अब बारहवीं, बारहवीं पृष्ठीय क्षेत्रफल जो कि अपनी पुरानी किताबों में कौन सी प्रश्नावली है, ये तेरहवीं है पुरानी किताबों में। अगर ये पुरानी किताबों में तेरहवीं प्रश्नावली है और नई में हो गई बारहवीं, तो पुरानी किताब अगर आपके पास है तो आपको क्या नहीं पढ़ना है, तेरह पॉइंट तीन नहीं पढ़ना और तेरह पॉइंट चार नहीं पढ़ना, ठीक है। अब ये दो नहीं पढ़ना है तो इस प्रश्नावली का अब नया नाम हो गया बारह पॉइंट एक और बारह पॉइंट दो पढ़नी है बस, ठीक है, पुरानी किताब के हिसाब से। और नई किताब आपके पास जब ये वाली आएगी तो इसमें जितना है पूरा पढ़ना है। फिर आता है अपने सांख्यिकी जो कि तेरहवीं, मतलब अपने पास पुरानी किताब होगी चौदहवीं, तो इसमें क्या पढ़ना, इसमें अपने को पढ़ना चौदह पॉइंट एक, चौदह पॉइंट दो, चौदह पॉइंट तीन, ठीक है। अब ये तीनों पढ़नी है पुरानी किताब वाली, और नई किताब के अंदर इनका नाम क्या हो गया, तेरह पॉइंट एक, तेरह पॉइंट दो, तेरह पॉइंट तीन, ठीक है। इसमें अपने चौदह पॉइंट चार भी थी, यानी ये चीज़ हट चुकी है अपने लिए, ठीक है। तो पुरानी किताब है तो ये चौदह पॉइंट चार नहीं पढ़नी है, बाकी पढ़ना है अपने को। पंद्रहवीं प्रश्नावली जो है अपने पंद्रहवीं प्रश्नावली यहाँ पे जिसको अब चौदहवीं बोल दिया गया है, ठीक है ना, क्योंकि ग्यारहवीं हटने के बाद सबका एक एक नंबर कम हो गया और इसमें कुछ भी कम नहीं हुआ, ये हमें पूरी पढ़नी है। पंद्रहवीं प्रश्नावली सवाल तो चेंज ही नहीं हुए, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। अब अगला आते हैं हम अपने सामाजिक, जिसमें समकालीन भारत दो कक्षा दस के लिए भूगोल के पाठ्यक्रम है, पाठ्य पुस्तक, ठीक है। इसके अंदर क्या पढ़ना, ये चैप्टर देख लीजिए अच्छे से, इनको तैयार करना है। संसाधन एवं विकास, वन और वन्य जीव संसाधन, जल संसाधन, कृषि, खनिज एवं ऊर्जा संसाधन, विनिर्माण उद्योग, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखा, अच्छे से तैयार, ठीक है। फिर अपने जो सेकंड बुक होगी आर्थिक विकास की समझ, उसके अंदर क्या है, विकास पढ़ना, भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्र हो गए, मुद्रा और साख हो गया, वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था, उपभोक्ता अधिकार, ठीक है, पांच चैप्टर। उसके बाद भारत और समकालीन विश्व दो, उसमें क्या पढ़ना है, तो उसका देखिए यहाँ दे रखा है, यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय हो गया, भारत में राष्ट्रवाद हो गया, भूमंडलीकृत विश्व का बनना, औद्योगिकरण का युग हो गया, मुद्रण संस्कृति, आधुनिक दुनिया, ठीक है ना, ये पढ़ना। फिर आपके लास्ट जो लोकतांत्रिक राजनीति है दो, उसके अंदर आपको क्या पढ़ना, तो देखिए सत्ता, सत्ता की साझेदारी, संघवाद, जाति धर्म और लैंगिक मसले, राजनीतिक दल, लोकतंत्र के परिणाम, ठीक है, इस प्रकार से पढ़ना है। लास्ट आपके है संस्कृत। संस्कृत में आपको जो चैप्टर दिए हैं उस हिसाब से तैयार करने हैं। जैसे देखिए ये है आपके, इसमें टोटल दस पार्ट हैं, ठीक है, बाकी सारे हटा दिए गए, दस पार्ट पढ़ने, आपको ये नाम नोट कर लेने ताकि आपके पास पुरानी किताब हो तो भी आप यहाँ से अच्छे से तैयारी कर पाओ, ठीक है ना। इस प्रकार से ये आपका सिलेबस है, ठीक है, अच्छे से तैयारी करिए। इसके कोई समस्या आती है तो कमेंट सेक्शन में पूछिए और मैथ्स के अंदर अच्छे से प्रिपरेशन करिए। जो भी चैप्टर आपके सिलेबस में आ रहे हैं, राजस्थान बोर्ड के आप बच्चे हैं तो आपको इसी हिसाब से तैयारी करनी है। शानदार ढंग से प्रिपरेशन करते रहिए। जैसे ही आपके पेपर होंगे उससे पहले आपको शानदार ढंग से प्रैक्टिस के लिए पेपर मिलेंगे। हर क्लास के लिए सिलेबस अपलोड किया जाएगा जल्दी ही। नाइन्थ क्लास का, एट्थ का, सेवन, सिक्स सभी का यहाँ पे मिलेगा। इलेवन, टेंथ, टेंथ और बाद में जो आपके हैं इलेवंथ और ट्वेल्थ का भी सिलेबस आपको यहाँ पे मिलेगा, ठीक है ना। तो वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। आपके जितने भी स्कूल के व्हाट्सएप ग्रुप है जिनमें आप शेयर करते हैं अपनी चीज़ें, वहाँ पे ज़रूर शेयर करिएगा, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में इनके सॉल्यूशन के साथ, जो अपनी एक्सरसाइज आ रही हैं सिलेबस में है, जो चैप्टर उनके शानदार ढंग से अध्ययन के साथ शुरू करेंगे, नई शुरुआत, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।